Good morning everyone, welcome back to my channel. आज हम देखेंगे shares क्या होता है और वो कितने टाइप के होते हैं और उनकी एक्सप्लेनेशन। ठीक है, इसके लिए हम सबसे पहले देखते हैं कि shares क्या होता है। कंपनी की जो टोटल कैपिटल होती है ना, उसको स्मॉल यूनिट्स में, छोटी-छोटी इकाइयों में बांटा जाता है। वो उसकी हर एक यूनिट को शेयर बोला जाता है। जैसे एग्जांपल के थ्रू समझते हैं, जैसे कंपनी की टोटल कैपिटल दस लाख रुपए है, उस दस लाख रुपए को एक लाख यूनिट्स में बांटा गया है जो दस रुपये की एक है। तो यहाँ पे हर एक दस रुपये की हर एक यूनिट को शेयर बोला जाता है। जैसे ऊपर वाले केस में एक लाख shares है, दस रुपये का एक शेयर है। shares को नंबर्स इसलिए दिए जाते हैं, जैसे यहाँ पे हमने बोला ना कि एक लाख शेयर है, हर एक शेयर को नंबर दिए जाते हैं, तो वह नंबर इसलिए दिए जाते हैं ताकि shares को पहचाना जा सके। तो हर एक शेयर, कंपनी के टोटल जितने भी शेयर होते हैं ना, उसका एक एक शेयर जो है वो कंपनी की, अ, शेयर होते हैं। मतलब कि कंपनी की टोटल कैपिटल को डिवाइड किया जाता है छोटी छोटी यूनिट्स में, वो शेयर होते हैं। नेचर ऑफ शेयर, shares का नेचर क्या होता है कि कंपनी के जो shares होते हैं ना वो मूवेबल होते हैं, यानी कि हम उन्हें एक पर्सन से दूसरे पर्सन को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और किस टाइप से ट्रांसफ़र करना है, उसकी कंडीशंस क्या होंगी, वो कंपनी के आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के अंदर मेंशन होती है। और कंपनी के जो shares हैं ना, वो सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट 1930 के अकॉर्डिंग गुड्स की तरह ट्रीट किया जाता है। उनको shares जो है वो खरीदे भी जा सकते हैं, बेचे जा सकते हैं ईजिली, बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के। बस आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के रूल्स को फॉलो करना होता है। Then next है types of shares. Shares कितने टाइप्स के होते हैं? टू टाइप्स के होते हैं shares कंपनीज एक्ट 2013 के सेक्शन 43 के अकॉर्डिंग, preference shares और equity shares. फर्स्ट पॉइंट रहेगा preference shares. Preference shares क्या होता है, कौन से होते हैं preference shares? Preference shares वो होते हैं जिनके पास ये दो राइट्स होते हैं। पहला राइट कौन सा होता है? preference shareholders को राइट होता है equity shareholders से पहले डिविडेंड लेने का, एक फिक्स्ड रेट से डिविडेंड लेने का। देन नेक्स्ट रहेगा कि जब कंपनी बंद हो रही है, कंपनी का डिसोल्यूशन हो रहा है, तो preference shareholders जो है वो equity shareholder से पहले अपनी कैपिटल को वापस ले लेते हैं, यानी कैपिटल और डिविडेंड में दोनों में इनको प्रेफरेंशियल राइट होता है। देन आगे रहेगा कि इन दोनों राइट्स के अलावा preference shareholders को एक और राइट होता है कि कंपनी को अगर एक्स्ट्रा प्रॉफिट हुआ है तो equity shareholders के डिविडेंड की पेमेंट करने के बाद प्रॉफिट्स में हिस्सा लेने का इनका अधिकार होता है। देन preference shareholders कितने टाइप्स के होते हैं, इनको आगे एट टाइप्स में डिवाइड किया गया है। तो सबसे पहले रहेगा क्यूमुलेटिव preference shares. देखो क्यूमुलेटिव मतलब कि किसी चीज़ का इकट्ठा होना, क्यूमुलेटिव का मतलब ही होता है कि इकट्ठा होना। तो इसमें क्या आएगा कि जो preference shareholders का डिविडेंड है ना वो इकट्ठा होता रहता है और फिर लास्ट में जैसे इस साल उनका डिविडेंड उनको पे नहीं किया गया तो वो इकट्ठा हो जाएगा और नेक्स्ट ईयर अगर कंपनी के पास ज़्यादा प्रॉफिट्स है तो वो उनको पे कर दिया जाएगा। जैसे यहाँ पे देखो कि preference shareholders, cumulative preference shares जो है वो shares होते हैं जिनको की राइट होता है कि अरियर, मतलब कि अगर पिछले साल में उनका डिविडेंड ड्यू रह गया, पेमेंट नहीं हुई, तो इनका जो अरियर है ना वो इनको equity shareholders के डिविडेंड से पहले पे किया जाएगा। इट मीन्स अगर कंपनी के प्रॉफिट्स जो किसी साल कम रह गए तो डिविडेंड जो है इनका इकट्ठा होता रहेगा जब तक कि पूरा पे नहीं किया जाता। जैसे एग्जांपल के लिए 16-17 में कंपनी ने 8% डिविडेंड पे करना था क्यूमुलेटिव preference shares पे, लेकिन कंपनी जो है डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करना चाहती है equity shareholders पे इस 2018 में 24% देना चाहती है, तो उसके लिए कंपनी को पहले preference shareholders का जो एरियर रहता था ना वो पे करना पड़ेगा, तभी वो equity shareholders को डिविडेंड दे सकती है। और ये जो क्यूमुलेटिव डिविडेंड पे किया जाएगा ना, इसको बैलेंस शीट की कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटीज़ में शो किया जाएगा। देन नेक्स्ट टाइप रहेगा non cumulative preference shares. Non cumulative preference shares मतलब कि जिसका डिविडेंड इकट्ठा नहीं होता। इट मीन्स इसके अंदर ये होता है कि अगर हमने preference shareholders को सेम ईयर में उनका डिविडेंड पे कर दिया तो ठीक है, लेकिन नेक्स्ट ईयर में उनका अरियर जो है ना वो इकट्ठा नहीं होगा। इसमें ये होता है। देन नेक्स्ट रहेगा पार्टिसिपेटिंग preference shares. पार्टिसिपेट करने का राइट होता है, यानी कि अगर हमने preference shareholders को एक फिक्स डिविडेंड पे कर दिया, फिर equity shareholders को डिविडेंड पे करेंगे, उसके बाद भी अगर कंपनी के पास प्रॉफिट्स बचते हैं तो पार्टिसिपेटिंग preference shareholders जो है वो एक्सेस प्रॉफिट के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, यानी कि उनका भी हिस्सा होता है। देन नेक्स्ट रहेगा नॉन पार्टिसिपेटिंग preference shares. यहाँ पे क्या होता है कि उनको पार्टिसिपेट करने का राइट नहीं होता एक्स्ट्रा प्रॉफिट में, यानी कि कंपनी ने एक बार preference shareholders को उनका डिविडेंड पे कर दिया, फिर equity shareholders को डिविडेंड पे किया जाएगा और लास्ट में जो एक्सेस प्रॉफिट बचेगा ना वो equity shareholders में बांट दिया जाएगा, preference shareholders को यहाँ पे कोई राइट नहीं होता। द नेक्स्ट पॉइंट रहेगा रिडीमेबल preference shares. रिडीमेबल मतलब पेमेंट कर देना, यानी कि ये कुछ ऐसे shares होते हैं जिनकी कंपनी एक फिक्स टाइम पीरियड के अंदर पेमेंट कर देती है, जो भी उनकी पेमेंट बनती है वो कर देती है, सेक्शन 55 कंपनीज एक्ट के 2013 के अकॉर्डिंग। इररिडीमेबल preference shares, ये वो preference shares होते हैं जिनकी कंपनी जो है वो टाइम पे पेमेंट नहीं करती, सिर्फ वाइंडिंग अप पे ही पेमेंट करती है। जैसे कंपनीज एक्ट 2013 के सेक्शन 55 के अकॉर्डिंग कोई भी कंपनी ऐसे शेयर इशू नहीं करती जो इरिडीमेबल हो या फिर रिडीमेबल यानी पेमेंट करे 20 साल के बाद, तो ऐसे shares बहुत कम इशू किए जाते हैं। द नेक्स्ट पॉइंट रहेगा कन्वर्टिबल preference shares. ये shares वो होते हैं जिनको हम कुछ टाइम के बाद, फिक्स टाइम पीरियड के बाद प्रेफरेंस से equity में कन्वर्ट करवा सकते हैं अगर हमारी मर्जी है तो। द नेक्स्ट पॉइंट रहेगा नॉन कन्वर्टिबल preference share, यानी कि इन ये वो preference shares होते हैं जिनको हम कन्वर्ट नहीं करवा सकते। जैसे कि जो preference shareholders हैं उनके पास राइट नहीं होता कि वो अपने preference shares को equity शेयर होल्डर shares के अंदर कन्वर्ट करवा सके। ये तो था हमारा preference shares के 8 टाइप्स। द नेक्स्ट आज का टॉपिक रहेगा equity shares. Equity shares क्या होता है? Equity shares वो shares होते हैं जिनको हम डिविडेंड तभी पे करते हैं जब हमारे पास प्रॉफिट बच जाता है, यानी कि पहले तो हम preference shareholders को एक फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट से डिविडेंड पे करेंगे, उसके बाद अगर हमारे पास कंपनी के प्रॉफिट्स बचते हैं तभी equity shareholders को दिया जाता है, अदरवाइज equity shareholders को कुछ भी रिसीव नहीं होता। ये जस्ट कंपनी के ओनर्स होते हैं। जैसे कि अगर हम दूसरे शब्दों में देखें तो इनका कोई फिक्स्ड डिविडेंड नहीं होता कि भाई इनको इतना ही डिविडेंड तो मिलेगा ही, ऐसा कुछ नहीं होता। किसी विशेष ईयर में अगर कंपनी के पास कोई प्रॉफिट नहीं बचा तो equity shareholders को कुछ भी रिसीव नहीं होता। अगर कंपनी ने ज़्यादा प्रॉफिट अर्न किया है तो इनको ज़्यादा डिविडेंड रिसीव हो जाएगा, हायर रेट ऑफ डिविडेंड इनको रिसीव हो जाएगा। अगर रिटर्न ऑफ कैपिटल की बात करें, यानी इन्हें कैपिटल वापस कब दी जाती है, इक्विटी शेयर कैपिटल तभी वापस दी जाती है जब हम प्रेफरेंस शेयर कैपिटल पूरी पे कर चुके हो, यानी कि पहले प्रेफरेंस वालों को शेयर कैपिटल उनकी वापस की जाएगी, उसके बाद अगर कंपनी के पास पैसा बचता है तभी इक्विटी कैपिटल वापस दी जाएगी, अदरवाइज नहीं दी जाएगी। Then next equity shareholders जो है उनके पास वोटिंग राइट्स होते हैं और ये कंपनी के ओनर्स होते हैं। कंपनी की सारी चीज़ें, अफेयर्स वगैरह को मैनेज करना इनके हाथ में होता है, लेकिन preference shareholders का ऐसा कोई राइट नहीं होता। देन आगे नेक्स्ट लास्ट टॉपिक रहेगा आज का कि difference between preference shares and equity shares, इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है जो हमने अभी दोनों पढ़े हैं। फर्स्ट पॉइंट रहेगा रेट ऑफ डिविडेंड, कितना डिविडेंड दिया जाता है। preference shareholders को एक फिक्स्ड रेट से डिविडेंड दिया जाता है, लेकिन equity shareholders को कोई फिक्स्ड रेट से डिविडेंड नहीं दिया जाता। ये डिपेंड करता है कि कंपनी के पास इस साल कितने प्रॉफिट हुए हैं, उसी के बेस पे इनको दिया जाता है, कोई रेट फिक्स नहीं होती। देन नेक्स्ट पॉइंट रहेगा अरियर्स ऑफ डिविडेंड, यानी कि अगर डिविडेंड पिछला इकट्ठा होता जा रहा है तो उसका क्या करेंगे। यहाँ पे preference shareholders के लिए ये होता है कि अगर किसी साल हम डिविडेंड पे नहीं कर पाए तो जो अरियर है ना वो इकट्ठा होता रहता है और जब हमारे पास प्रॉफिट्स होते हैं तब पे कर दिया जाता है। लेकिन equity shareholders के केस में कोई भी डिविडेंड इकट्ठा नहीं होता, सेम ईयर में पे कर दिया तो ठीक है, अदरवाइज उनको कोई डिविडेंड पे नहीं किया जाता पीछे वाला। देन नेक्स्ट थर्ड पॉइंट रहेगा preferential right as to the payment of dividend, यानी डिविडेंड पे करने के लिए पहले किसको दिया जाता है, पहला अधिकार किसका होता है डिविडेंड प्राप्त करने का, preference shareholders का। preference shareholders को पहले डिविडेंड दिया जाता है, देन प्रॉफिट बचता है कंपनी के पास तो इक्विटी डिविडेंड दे दिया जाता है, अदरवाइज नहीं दिया जाता। देन नेक्स्ट पॉइंट रहेगा preferential right as to the payment of capital, यानी कैपिटल प्राप्त करने का पहला अधिकार किसका होता है, preference shareholders का। जब कंपनी वाउंड अप हो रही है तो पहले preference shareholders को जो है कैपिटल वापस दी जाती है, उसके बाद अगर कंपनी के पास पैसा बचता है तो ही इक्विटी शेयर कैपिटल दी जाती है, क्योंकि कंपनी के ओनर होते हैं, लॉस और प्रॉफिट जो है ओनर्स ही सहन करेंगे ना। प्रेफरेंस वाले जो है ठीक है वो भी ओनर होता है, लेकिन उनको प्राथमिकता दी जाती है इक्विटी से ऊपर। तो नेक्स्ट पॉइंट रहेगा fifth point voting rights. Voting right, preference shareholders को कोई वोटिंग राइट नहीं होता, लेकिन equity shareholders को वोटिंग राइट होता है। अब यहाँ पे देखो इनके पास अधिकार कम है प्रेफरेंस के पास, बस इनके पास पैसे लेने का अधिकार है, लेकिन वैसे मैनेजमेंट का अधिकार कम है। लेकिन equity shareholders के पास पैसों का अधिकार नहीं है, तो बाकी मैनेजमेंट वगैरह का अधिकार इनके पास होता है। देन नेक्स्ट पॉइंट रहेगा right to participate in management. इनको preference shareholders जो होते हैं इनको मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट करने का अधिकार नहीं होता, लेकिन equity shareholders को मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट करने का पूरा अधिकार होता है। अधिक पार्टिसिपेट करने का क्या, मैनेजमेंट टोटली यही करते हैं, तो इनका ही पूरा राइट रहता है। तो ये था हमारा difference between preference shares and equity shares. ये था हमारा आज का छोटा सा टॉपिक। आई होप आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.